वैराग्य विद्या निज भक्ति योगा शिक्षार्थमेक पुरुष पुराणा। श्रीकृष्ण चैतन्य शरीरधारी कृपां बुद्धिर्यतमहं प्रपद्ये। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे श्रीगुरुदीनतारणम्। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Bhagavad Gita अध्ययन सत्र में। सो हम कंटिन्यू करते हैं श्रीमद् Bhagavad Gita का अध्ययन। ना, गुह्य ज्ञान। वैसे तो देखिए गुह्य क्या है, जैसे कल चर्चा करी ना कि संसार में तो अभी भगवान के लिए कुछ गुह्य नहीं है ना, और एक प्रकार से भगवान के लिए गुह्य भी है, है ना। जैसे ये दिव्यता के सोपान में दोनों चीज होती है, क्या? दिव्य ज्ञान, दिव्य ज्ञान भी होता है और क्या दिव्य अज्ञान। दिव्य अज्ञान जैसा ब्रजवासी वो प्रेम में इतने सराबोर हैं भगवान के प्रेम में ही, सेवा में, कृष्ण के प्रेम में, कृष्ण के चिंतन में, दर्शन में इतने सराबोर है प्रेम से कि उनको ये बोध ही नहीं होता, वो उनको दिव्य अज्ञान है कि कृष्ण भगवान है ना, वो स्वीकारने को ही नहीं, वो उनके समझ में ही नहीं आता एकदम से भी। उनको तो कृष्ण की चिंता लगी रहती है, ये छोटा सा बालक, ये क्या भगवान। तो वो प्रेम में वैसा दिव्य अज्ञान, और भगवान को भी अज्ञान हो जाता है कि भूल जाते हैं ना भगवान भी, योग माया उनकी शक्ति उनको भुला देती है कि मैं भगवान हूँ। और भगवान को वैसे भी भगवान पने का कोई वो नहीं है, भगवान पना, क्योंकि भगवान तो अपने दिव्य चेतना में, <laughs> दिव्य अ, अ, क्या बोलते हैं, अहंकार में स्थित है आराम से, तो उनको कोई प्रतिस्पर्धा नहीं है ना कहीं पे लगी हुई कि भगवान बनने की। भाई Krishna is God by nature, by default है ना, नेचुरली डिफॉल्ट से। जैसे हम सनातन धर्म ना, सनातन से ही हम, सनातन काल से ही है, शुरू से ही हम, ऐसा नहीं है कि पहले नहीं थे या है या ऐसा ब-, बने हो ना। तो उसी प्रकार से भगवान भी ऐसा नहीं है कि कभी कोई बने हैं या कोई एक पोजीशन या पोस्ट हो के। प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट होती है, पाँच साल चुनाव होते हैं, पाँच साल इत्यादि, बीच में भी जा सकती है, लेकिन भगवान की पोस्ट ऐसी नहीं है।
तो अनादिकाल से ना अनादि रादिर गोविंद सर्व कारण कारणम, ब्रह्मा जी के उद्गार है, ब्रह्मा जी कहते हैं। तो दिव्यता के सोपान में ज्ञान है और ज्ञान भी है पूरा का पूरा। इसीलिए ये माधुर्य इतना है वृंदावन ब्रज की भक्ति में, ब्रज की लीला में माधुर्य खूब है कि ऐश्वर्य संकुचित हो जाता है, ऐश्वर्य ढक जाता है। तो भगवान की जो शक्तियां ऐश्वर्य है, भगवान की भगवत्ता, नाम रूप गुण लीला, ये संकुचित या ढक जाता है ब्रजवासियों के प्रेम के आगे। तो ये और उसके लिए बस उनकी सरलता है पूरी की पूरी krishna पे पूरी आश्रित है, पूरा ट्रस्ट है उनको krishna पे और krishna को उन पे ट्रस्ट है। तो इसीलिए गुह्य ज्ञान भी ना, गुह्य वास्तव में क्या अगेन हम थोड़े कॉम्प्लिकेटेड है तो हमें लगता गुह्य, अन्यथा तो क्या गुह्य। भगवान के लिए कुछ गुह्य नहीं है और भगवान के एक शुद्ध भक्त के लिए भी भगवान कुछ गुह्य नहीं रखते हैं। भगवान तो एकदम आतुर है अपने आप को लौटाने के लिए, अपने आप को देने के लिए, अपने आप को समझाने के लिए, अपने हृदय का भाव व्यक्त करने के लिए। और ये Bhagavad Gita के दर्शन से हम भी भगवान को समझ सकते हैं, अपने आप को समझ सकते हैं, गुह्य ज्ञान को प्राप्त कर सकते हैं, दिव्य ज्ञान और दिव्य अज्ञान को भी प्राप्त कर सकते हैं। जब प्रेम में इतना सराबोर हो जाता है ना जीव भक्त, तो दिव्य अज्ञान उसका वास्तव में संसारी ज्ञान अज्ञान से तो वो छूट ही जाता है, उसकी चेतना में वो कैलकुलेशन बैठती नहीं है। तो इसी आशा अभिलाषा से हम थोड़ा सा और आगे समझने का प्रयास करते हैं। अध्याय नौ श्लोक संख्या चार से। मया तत्तमिदं सर्वं जगत् व्यक्तमूर्तिना मत्स्थानि सर्वभूतानि न चाहं तेषु अवस्थिता। हर्षा पढ़िए।
यह संपूर्ण जगत मेरे अव्यक्त रूप द्वारा व्याप्त है। समस्त जीव मुझमें है, किंतु मैं उनमें नहीं हूँ। तात्पर्य, भगवान की अनुभूति स्थूल इंद्रियों से नहीं हो पाती। कहा गया है कि
अतः श्री krishna नामादि न भवेद् ग्राह्यम इंद्रिये सेवन मुखे जीवे आदौ स्वयमेव स्फुरति यदा।
भक्ति रस में Sindhu one
Bhakti Rasamrita Sindhu hmm one point two point
point two three four. भगवान श्री कृष्ण के नाम, यश, लीलाओं आदि को भौतिक इंद्रियों से नहीं समझा जा सकता। जो समुचित निर्देशन से भक्ति में लगा रहता है, उसे ही भगवान का साक्षात्कार हो पाता है। ब्रह्म संहिता में कहा गया है, प्रेमा प्रेमाचनोची चनुच्छूरित
प्रेमांजना छुरित भक्ति विलोचनेन संत सदैव हृदयेषु विलोकयन्ति।
यदि किसी ने भगवान के प्रति दिव्य प्रेमाभिरुचि उत्पन्न कर ली है तो वह सदैव अपने भीतर तथा बाहर भगवान गोविंद को देख सकता है। इस प्रकार वे सामान्य जनों के लिए दृश्य नहीं है। यहाँ पर कहा गया है कि यद्यपि भगवान सर्वव्यापी है और सर्वत्र उपस्थित रहते हैं, किंतु वे भौतिक इंद्रियों द्वारा अनुभवगम्य नहीं है। इसका संकेत अव्यक्त मूर्तिना शब्द द्वारा हुआ है। भले ही हम उन्हें न देख सके, किंतु वास्तविकता तो यह है कि उन्हीं पर सब कुछ आश्रित है। जैसा कि सातवें अध्याय में बताया जा चुका है कि संपूर्ण दृश्य जगत उनकी दो विभिन्न शक्तियों, परा या आध्यात्मिक शक्ति तथा अपरा या भौतिक शक्ति का संयोग मात्र है। जिस प्रकार सूर्य प्रकाश संपूर्ण ब्रह्मांड में फैला रहता है, उसी प्रकार भगवान की शक्ति संपूर्ण सृष्टि में फैली है और सारी वस्तुएँ उसी शक्ति पर टिकी है। जिस प्रकार सूर्य प्रकाश संपूर्ण ब्रह्मांड में फैला रहता है, उसी प्रकार भगवान की शक्ति संपूर्ण सृष्टि में फैली है और सारी वस्तुएँ उसी शक्ति पर टिकी है। फिर भी किसी को इस निष्कर्ष पर नहीं पहुँचना चाहिए कि सर्वत्र फैले रहने के कारण भगवान ने अपनी व्यक्तिगत सत्ता खो दी है। ऐसे तर्क का निराकरण करने के लिए ही भगवान कहते हैं, मैं सर्वत्र हूँ और प्रत्येक वस्तु मुझमें है तो भी मैं पृथक हूँ।
उदाहरणार्थ, राजा किसी सरकार का अध्यक्ष होता है और सरकार उसकी शक्ति का प्राकट्य होती है। विभिन्न सरकारी विभाग राजा की शक्ति के अतिरिक्त और कुछ नहीं होते और प्रत्येक विभाग राजा की क्षमता पर निर्भर रहता है। तो भी राजा से यह आशा नहीं की जाती कि वह प्रत्येक विभाग में स्वयं उपस्थित हो। यह एक मोटा सा उदाहरण दिया गया। इसी प्रकार हम जितने स्वरूप देखते हैं और जितनी भी वस्तुएँ इस लोक में तथा परलोक में विद्यमान हैं, वे सब भगवान की शक्ति पर आश्रित हैं। सृष्टि की उत्पत्ति भगवान की विभिन्न शक्तियों के विस्तार से होती है और जैसा कि Bhagavad Gita में कहा गया है, विष्टभ्या भ्याहमिदं कृत्स्नम।
हम्म।
वे अपने साकार रूप के कारण अपनी विभिन्न शक्तियों के विस्तार से सर्वत्र विद्यमान है। यह संपूर्ण जगत मेरे अव्यक्त रूप द्वारा व्याप्त है। समस्त जीव मुझमें है, किंतु मैं उनमें नहीं हूँ।
हम्म। बहुत सुंदर श्लोक है Bhagavad Gita का ये, और बहुत ही साइंटिफिक एक्चुअली कहूँ, है ना। जो वास्तव में साइंस के, एकेडमिक साइंस के स्टूडेंट्स हैं, फॉलोअर्स हैं एंड इंटरेस्ट है इत्यादि, उनको बहुत अप्रिसिएशन मिलेगी Bhagavad Gita स्टडी से, प्रोवाइडेड थोड़ा सा हम अगर प्री कंसीव नोशन के साथ अगर स्टडी नहीं करें, अ, अगर हम इसको ओपननेस के हिसाब से ही देख के स्टडी करें। जैसे Bhagavad Gita स्टडी का तो सूत्र प्रभुपाद जी देते ना इंट्रोडक्शन में, क्या है कि जस्ट इतना थोड़ी फेथ तो सभी जगह चाहिए, सभी जगह चाहिए फेथ, साइंस में भी चाहिए, Bhagavad Gita स्टडी में भी चाहिए, कृष्णा भावना अभ्यास में भी चाहिए। लेकिन प्रभुपाद जी क्या कहते हैं कि बस थियोरेटिकली इतना समझो कि Krishna is the supreme personality of Godhead, थोड़ा सा उतना बस फेथ रख के अगर कोई पढ़े तो ये श्लोक जो है बड़ा साइंटिफिक सा श्लोक है, और भी इसके आगे भी दो तीन श्लोक है और आ, सारे ही साइंटिफिक है। What I mean जो एकेडमिक साइंस में जिनकी थोड़ी रुचि है ऑल, तो कितना कुछ समझने के लिए।
जैसे भगवान कह रहे हैं कि अव्यक्त रूप से भगवान सब जगह मैनिफेस्टेड है, है ना, अपने अव्यक्त रूप से सभी जगह भगवान छाए हुए हैं। तो हाँ है ही कण कण में भगवान ना। और जैसे भागवतम में हम देखते हैं सृष्टि की रचना का जो वर्णन दिया होता है, कैसे महाविष्णु न और ये प्राइमरी क्रिएशन, सेकेंडरी क्रिएशन है ना, महाविष्णु, क्षीरोदकशायी विष्णु और कारणोदकशायी विष्णु, क्षीरोदकशायी विष्णु, गर्भोदकशायी विष्णु, तो ऐसे करके कण कण में एवरीथिंग इज मूविंग. किस लिए? भगवान की शक्ति से ही, भगवान की शक्ति से। बिना भगवान की शक्ति, बिना भगवान की सत्ता से nothing can move, nothing can come about. तो krishna की शक्ति, krishna की सत्ता से ही सभी कुछ चल रहा है, सभी कुछ। लेकिन भगवान अव्यक्त रूप से है, है ना, बिहाइंड द कर्टन से एक प्रकार से। क्यों? क्योंकि ना संसार में हम दो ही प्रकार के प्राय चेतना में रहते हैं ना, एक या अज्ञान या कपट। जो जिनको भगवत बुद्धि, श्रद्धा, विचार समझने इत्यादि अज्ञान रूप से ही जी रहे हैं। और जो साधक में ये समझ सके कि हम शरीर नहीं आत्मा है, भगवान है, भगवान की भक्ति भजन इत्यादि, और फिर सेवा में जुड़ना इत्यादि, लेकिन फिर भी कपट, तो इस कपट से ही छुटकारा पाना है। क्या, क्या करें, इतने बद संस्कार है ना अनादिकाल से, to enjoy independently of Krishna, तो ये कपट है। और इसी कारण से भगवान पर्सनली हमारे सामने प्रेजेंट नहीं है। हाँ, और अपनी श-, अब देखिए प्रहलाद महाराज, प्रहलाद महाराज को कोई अज्ञान भी नहीं था, ना कोई कपट था उनको, ना कोई अज्ञान, कोई अज्ञान, अज्ञान नहीं, ना कोई कपट। तो हिरण्यकशिपु बोला ना उसने, कहाँ है तुम्हारा इष्ट देव, कहाँ है तुम्हारे भगवान, कहाँ है विष्णु, कहाँ है, हाँ, वो अगर सब जगह है तो कहाँ इस वो खंबे में है? हाँ, है इस खंबे में? हाँ है। प्रहलाद महाराज देखिए कॉन्फिडेंस देखिए, पाँच साल का बच्चे का अपने पिताजी के सामने बात कर रहा है, लेकिन बदतमीजी नहीं, वो नहीं, कॉन्फिडेंस है संसार में तो ऐसा ना कि कैसे अपने टीचर के आगे, बॉस के आगे या पेरेंट्स के आगे कैसे हम कॉन्फिडेंटली बोले हो, तो उसमें रूड या इंसल्ट या भाई बोल दिया मैंने तो बोल दिया ऐसा, टीचर के सामने ऐसा बोल दिया है ना, उल्टा जवाब दे दिया, मजाक उड़ा दिया, खिल्ली उड़ा दी, वो नहीं। प्रहलाद महाराज तो अपने ह्यूमिलिटी में इंटैक्ट पूरे और एब्सोल्यूट नॉलेज के प्लेटफॉर्म पे वो कह रहे हैं। तो उनसे पूछ रहे हैं कि क्या तुम्हारा यहाँ पे खंबे में विष्णु? हिरण्यकशिपु बोलता है हाँ भाई है, मेरे भगवान खंबे में है। बोले ठीक है, फिर मैं इस खंबे को तोड़ देता हूँ अभी पूरा, तहस नहस करता हूँ। और खंबे को तोड़ने गया और निकले नरसिंह भगवान। तो है ना, भगवान तो सर्वत्र है, लेकिन प्रहलाद जी को कोई कपट नहीं, अज्ञान तो है ही नहीं, साथ ही साथ कोई कपट नहीं। शुद्ध भक्त भगवान के स्मरण से एकदम पकड़ ली रखा था उन्होंने, भगवान को बाँध रखा था। ऐसे ही ध्रुव ध्रुव महाराज ने भी अपने ध्यान से भगवान को पूरा पकड़ लिया, पूरा पकड़ लिया। तो फिर प्रहलाद महाराज के लिए भगवान है आगे प्रकट रूप में, एकदम से प्रकट रूप में आ गए। तो उसी प्रकार हमारे लिए भी भगवान प्रकट रूप से आ जाएँगे जब ये अज्ञान और छल हमारे, ये कपट हमारे जीवन से चले जाए तो भगवान आ जाएँगे। वरना क्या है ना, ये मया ततम इदम सर्वम जगत अव्यक्त मूर्तिना, अव्यक्त मूर्ति से भगवान पूरे जगत में विद्यमान है ना? Krishna is present throughout the universe in his unmanifest unmanifested form, अव्यक्त रूप से पूरे जगत में भगवान विद्यमान है। लेकिन एक साधक के लिए इसीलिए देखे भगवान विग्रह रूप में उनका आविर्भाव होता है, आप अपने आप को प्रेजेंट करते हैं, अपीयर करते हैं विग्रह रूप में, है ना, डेटी फॉर्म में। तो मान प्रतिष्ठा के साथ उनकी पूजा करी जाती है, उनकी स्थापना करी जाती है। And Krishna personally manifest in deity form and then accept service from us. तो वो भाव, वो वैसा हम मूड, वो भाव, वो समझ में आए। फिर भगवान, भगवान की वाणी अभेद है, अभिन्न है, कोई भेद नहीं है, है? तो Bhagavad Gita भगवान की वाणी है ना, भागवतम और भगवान में कोई भेद नहीं है। तो वो इस हिसाब से, और फिर भगवान और भगवान का नाम, कोई भेद नहीं है भगवान और भगवान के नाम में, नो डिफरेंस। तो ये फिर ऐसी समझ से हम साधना करें ना, इस भाव को लाने के लिए प्रार्थना करें, कृपा मांगे भगवान से, तो फिर भगवान पर्सनली कैसे पर्सनली प्रेजेंट होंगे? श्री गुरुदेव के रूप में। फिर श्री गुरुदेव क्या है? भगवान का एक्सटर्नल कस्टमाइज्ड मैनिफेस्टेशन है एक साधक के लिए। तो देखो संसार में हम इतने जीव हैं ना, मनुष्य इतने हैं, साधक इतने हैं, हर साधक के लिए कस्टमाइज रूप में भगवान अपने आप को प्रकट कर सकते हैं श्री गुरुदेव के रूप में। Then how to take further more training, how to take further more training.
तो भगवान प्रेजेंट है लेकिन अभी अव्यक्त रूप में दिखते नहीं है ना, व्यक्त रूप से हमें प्रकट नहीं होते। वैसे ही भौम वृंदावन है, भगवान का धाम वृंदावन, लेकिन अव्यक्त रूप में, प्रकट में हम नहीं देख पाते ना। हम जाते हैं वृंदावन तो क्या देख पाए कि भाई गंदगी है, ये सब है, ऐसा करके ना। लेकिन शुद्ध भक्त उसको तो उनको तो स्फूर्ति होती है भगवान की हमेशा, और खास करके शुद्ध भक्त वृंदावन में उनको तो भगवान की सारी लीलाओं का स्मरण, चिंतन, गायन, कृष्णा भावना भावित वो रहते हैं पूर्ण रूप से एकदम। तो ये बात है। तो वरना भगवान फिर अव्यक्त रूप से है संसार में। जैसे उदाहरण दिया ना, जो ऑल्दो प्रभुपाद थोड़ा खुद ही कह रहे ना, थोड़ा स्थूल रूप से या क्रूड एग्जाम्पल है, लेकिन हमारे समझ के लिए तो ठीक ही है एकदम से। हमारी त्रिगुणात्मक सोच है, समझ है, पूरे तीन गुणों में हम बंधे हुए हैं। फिर भी देखिए जैसे अंबानी है ना, रिलायंस कंपनी का मालिक मुकेश अंबानी, अब वो भारत में उनके कई जगह ऑफिसेज होंगी, सब जगह थोड़ी ना पर्सनली प्रेजेंट है, भारत के बाहर भी, लेकिन सभी जगह उन्हीं की इंस्ट्रक्शंस इत्यादि सब चलता है ना, सारा कुछ उन्हीं के देख रेख में है, सब कुछ उन्हीं के शक्ति से ही बना है, है ना। एक कंपनी से दूसरे कंपनी एक्सपांड हो ये करना, but personally is not. Personally होंगे अपने घर पे होंगे या पर्सनली कोई एक ऑफिस में कहीं पे होंगे। पर्सनली क्या पता बम्बई में हो, फिर अगले हफ्ते क्या पता दिल्ली ऑफिस में हो, अगले हफ्ते गुजरात में हो, कहीं पे हो, है ना, कलकत्ता में हो, अगले हफ्ते लंदन हो। लेकिन सब जगह उन्हीं के नियम कानून, उन्हीं के भाई बोलबाला, एक प्रकार से सत्ता उन्हीं की है पूरी की पूरी, टिका उन्हीं पे है सब कुछ। ये फिर भी स्थूल ही उदाहरण है ना, क्योंकि हमें पता है भाई अंबानी भी ना बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है इत्यादि है, कल को कोई बन जाएगा रिप्लेसेबल। भगवान रिप्लेसेबल नहीं है, भगवान is not at all replaceable. तो भगवान कल भी थे, आज भी है, कल भी रहेंगे। ये और अपनी सत्ता अपनी शक्ति से भगवान सब जगह विद्यमान है। माया क्या है? यही कृष्ण का विस्मरण होना, यही माया है। विस्मरण मतलब फॉरगेटफुलनेस। तो भगवान की शक्ति, भगवान की भगवत्ता, भगवान की नाम रूप गुण लीला ऐश्वर्य करुणा, उसका विस्मरण होना मतलब यही माया है। फिर हम माया में, और उसका सतत स्मरण बना रहे तो हम वही वैकुंठ धाम में ही है, फिर भगवत धाम में ही है, यही भगवत गति है।
और इसी के लिए अभ्यास चाहिए, साधु संग चाहिए। तो भगवान फिर हमारे लिए अव्यक्त बने नहीं रहेंगे। तो Bhagavad Gita देखो हमारे एक प्रकार से कहूँ पूजा पाठ का भी स्टैंडर्ड कितना ऊँचा बना देते हैं भगवान। नहीं तो अभी तक क्या ना ऊपर वाला नीचे वाला या ईश्वर परमात्मा, ये ईश्वर मतलब क्या, नियंता, परमेश्वर, परम नियंता ऐसे है ना, परमात्मा, भगवान भी। लेकिन God is a person whose name is Krishna. He has got millions and trillions of name. Uh, the essence, the chief of all names is Krishna, the source of all attraction. So God being a person, he has a personal life, personal space, place, personal habits, activities, likes, dislikes, everything, friends, family. और ये Bhagavad Gita के दर्शन से, कृष्णभावनामृत के अभ्यास से, नाम जप से हमें भी ऐसा ऑप्शन मिलता है कि हम अपना भगवान की अंतरंग सेवा में प्रवेश पा सकें, है ना? तो कृष्णभावनामृत अभ्यास से हमें अपने आप को इटर्निटी के लिए प्रिपेयर करना है, इटर्नल लाइफ के लिए पूरा का पूरा प्रिपेयर करना है, इटर्नल एंगेजमेंट ढूंढना है। बात करी ना हमने, we are as old as Krishna, है ना, we are not a day less, not a day more, we are as old as Krishna. और अपनी इसी इटर्निटी को ही अब एम करना है, इसी को लक्ष्य करना है, अपने परमानेंट स्टेटस को पाना है, ना कि बदलते हुए स्टेटस को, वो परमानेंट कॉन्शियसनेस को एम करना है। जिसने परमानेंस को एम कर लिया तो वो ब्लिस को पा जाएगा ना, वो आनंद को पा जाएगा। वो शाश्वत, जिसने शाश्वतता को एम कर लिया ना, वो, और वो कौन है, किस पे टिका हुआ है? भगवान। भगवान शाश्वत है, भगवान की भक्ति शाश्वत है, krishna शाश्वत है, krishna की भक्ति, स्मरण, चिंतन, गायन, krishna प्रेम शाश्वत है। सरकार का भी उदाहरण ना, जैसे अब गवर्नमेंट देखिए इम्पर्सनल है ना, गवर्नमेंट कहाँ दिखती है government? Government of India stamp और ऐसे लगा दिखती है क्या गवर्नमेंट? ना, गवर्नमेंट को चलाने वाले एक कैबिनेट है ना, उसके एक प्रधानमंत्री है, मंत्रियों में एक प्रधानमंत्री। वैसे ही डेमीगॉड्स हैं इस संसार को चलाने के लिए, देवी देवता, और उन देवी देवता के, अ, शासक कौन है? भगवान श्री krishna।
तो सभी जगह गवर्नमेंट का ही रूल इत्यादि चलता है ना सब कुछ, तो गवर्नमेंट सब जगह पूरे भारत में फैली हुई है ना, हर ही जगह भाई ये लीगल है कि नहीं है, गवर्नमेंट है कि नहीं है इत्यादि ऐसे करके। लेकिन पर्सनली कहाँ बैठी है केंद्र सरकार? दिल्ली में, राजपथ में ना, वहाँ पे दिल्ली में पर्सनली बैठी है। उसी प्रकार भगवान भी है ना, krishna भी किसी न किसी <clears throat> धाम सम धाम कहिए या किसी न किसी ब्रह्मांड में अपनी लीला कर रहे हैं। गोलोक एवं निवसति अखिलात्म भूतो ना, ब्रह्म संहिता के उद्गार गजब के हैं भगवान को समझने के लिए, भगवान का एब्सोल्यूट नेचर स्वभाव <clears throat> को समझने के लिए। तो ये अनेकों धाम और भगवान क्या अपने धाम में, वैकुंठ धाम में गोलोक एवं निवसति अखिलात्म भूतो, अपने घर में गोलोक वृंदावन में भगवान विराजमान है। और फिर अपने मूड के अनुसार एक्सपांशन है भगवान का, अलग अलग एक्सपांशन है। रामादि मूर्तिषु कला नियमेन तिष्ठा नाना अवतार अकरोध भुवनेषु किंतु, है ना। लेकिन स्वयं रूप में krishna रूप में भगवान विराजमान है अपने स्वयं रूप, निज रूप, ओरिजिनल नारायण krishna। तो इस हिसाब से अव्यक्त रूप से भगवान विद्यमान है इस संसार में, लेकिन एक साधक के लिए विशेष करके जिसने गुरु पादाश्रय पाया है, गुरु पादाश्रय स्वीकार किया लिया है, उसके लिए भगवान फिर व्यक्त रूप से प्रकट हो सकते हैं, हो जाते हैं, हो जाएँगे। जिसने गुरु की कृपा को आकृष्ट कर लिया ना, वो फिर भगवान के दर्शन पाएगा ही पाएगा, भगवान की सेवा पाएगा ही पाएगा, भगवान का संग सानिध्य पाएगा ही पाएगा। इसने गुरु की कृपा को आकृष्ट कर लिया, फिर भगवान विवश हो जाते हैं, भगवान ना चाहते हुए उसको दर्शन देंगे ही देंगे, है ना। ऐसी बात नहीं भगवान ना चाहते, चाहते क्यों नहीं है, भगवान चाहते ही हैं, बट वो सैंक्शनड हो गया ना, वो साइंड ऑफ हो गया, वो ट्रस्टेड हो गया कि हाँ भाई ये तो इंटरनल मेंबर है। जैसे कोविड के टाइम में और ऐसे ना, internal committee, internal group, internal इत्यादि। तो ये तो भगवान तो अपनी शक्तियां से सब जगह विद्यमान है। नरस प्रहलाद महाराज के लिए प्रकट हो गए, वैसे हमारे लिए भी हो सकते हैं प्रकट, अवश्य हो सकते हैं।
और Bhagavad Gita वो दर्शन, वो एक एक प्रकार से समझे वो प्रस्ताव ऑफर देते हैं। भगवान हमें प्रस्ताव दे रहे हैं ना, ऑफर दे रहे हैं। Look, do you want to join my company? तुम मेरा संग पाना चाहते हो? देखो पहले मैं तुम्हें अपने बारे में और बताता हूँ। तो ये खूब और बता रहे हैं भगवान अपने बारे में। और कहा krishna is क्लेमिंग ना, मया ततम इदम सर्वम, मेरी शक्ति है, मया मया इदम सर्वम जगत अव्यक्त मूर्तिनाम, पूरे ब्रह्मांड में, इस ब्रह्मांड क्या सारे भौतिक और आध्यात्मिक ब्रह्मांड सब कुछ। मत्स्थानि सर्वभूतानि ना चाहते हम ना चाहतेषु हम अवस्थिता ना। मत्स्थानि सर्वभूतानि, भूतानि ना लिविंग एंटिटीज, तो सब लिविंग एंटिटीज भगवान में है, ना च हम तेषु अवस्थिता, लेकिन मैं उनमें नहीं हूँ। ये देखिए भगवान अपनी भगवत्ता दिखा रहे हैं, बता रहे हैं, और इसमें कोई शो वाली बात नहीं है, है ना, कि all beings are in me but I am not in them. मतलब ये मैथमेटिक्स में सेट का भी कॉन्सेप्ट आता है ना, वेन डायग्राम और सुपर सेट, सब सेट। तो जो मैथमेटिक्स, साइंस, फिजिक्स और वो और, और ही उनको नॉलेज हो गई और समझने चाहें और अच्छे समझ सकते हैं। जैसे एक कोई सर्कल बनाया, घेरा बनाया, उसमें एक बड़ा सर्कल बना दिया, उसमें एक बड़ा सर्कल, और ऐसे इंटरसेक्ट हो रहा है, नहीं हो रहा है, कट रहा है, नहीं कट रहा है, लेकिन एक बड़े सर्कल के अंदर सब सर्कल आ गए। तो सारे सर, छोटे सर्कल उस बड़े सर्कल के अंदर है, है ना। लेकिन उसी प्रकार सारे जीव भगवान के अंदर है, लेकिन भगवान हमारे अंदर नहीं है। हाँ? All beings are in me but I am not in them. तो कहने का आश, मतलब कि भगवान सभी के, हम सभी के आश्रय, सभी के शेल्टर krishna ही है। सब कुछ krishna पे आधारित है। हम सभी के शेल्टर आश्रय भगवान में ही है, भगवान ही है। लेकिन भगवान हमारी शेल्टर में नहीं है, भगवान हमारी शेल्टर में नहीं है। और देखिए सब कुछ भगवान पे रेस्ट करता है, तो हमारी तो स्पिरिचुअल मटेरियल सभी डिजायर्स है ना, हर तरह की। तो all desires everything included is in me, लेकिन भगवान में कोई मटेरियल डिजायर नहीं है। All beings are me in me but I am not in them. कहने का मतलब भगवान मटेरियली अटैच नहीं है हमसे, स्पिरिचुअली is fully attached.
स्पिरिचुअली भगवान का पूरा संबंध है, लेकिन क्या करें, हमें ये इंडिपेंडेंट नेचर का है ना, we want to enjoy independently of Krishna, we are so materially tainted, materially driven, material desires, तो then Krishna is not in with us, तब फिर वहाँ पे हम दोनों का मिलन नहीं है, भगवान का और हमारा। लेकिन जहाँ पे भी हमारा फोकस भगवान से संबंधित, भगवत संबंधित है, भगवत सेवा, भगवत विचार इत्यादि, वहाँ कोई बिखराव नहीं है, कोई अलगाव नहीं है। जैसे थोड़ा उदाहरण देखिए, अब ये, ये कितनी भगवान की भगवत्ता ही झलकाती है। जैसे कोई डॉक्टर के पास गए, ठीक है, अभी पेशेंट को लेके हमारे घर परिवार का ही हो समझे, और डॉक्टर के पास लेके गए और उनके कोई सर्जरी होनी है, अचानक कुछ चोट आ गया, घायल हो गए, सर्जरी होनी है। तो अब देखिए हम तो रोएँगे खूब डॉक्टर के आगे, डॉक्टर साहब क्या होगा, देखो ये हो गया, अचानक हो गया, कैसे हो गया, हम तो बस यहाँ आए थे, सैंडविच खाने आए थे, ये हो गया, और खूब फूट फूट के रोएँगे, है ना, कि डॉक्टर साहब परसों इसका ये है, अगले हफ्ते एग्जाम है, कहाँ जाना है, यहाँ जाना है, ये बहुत ऐसी घटना है ना, हम फूट फूट के रोएँगे। लेकिन समझो अगर डॉक्टर भी हमारे साथ वैसा ही करने लगे, डॉक्टर भी हमारी कथा कहानी सुन के डॉक्टर भी रोने लग जाए, काम बनेगा क्या? डॉक्टर इलाज कर पाएँगे क्या? ना। तो हम मटेरियली ओवरवेल्म्ड है। ओवरवेल्म्ड मतलब captured, enamoured, taken over by, possessed. हम पूरे मटेरियली पॉजेस्ड हैं, लेकिन भगवान नहीं है materially possessed, materially overwhelmed, materially enamoured. No, matter does not attract Krishna, but us, we are heavily attracted by matter, heavily, hardly attracted by Krishna से। तो इसीलिए भगवान नहीं है हमें। वही डॉ-, डॉक्टर नहीं कर पाएगा ना इलाज। डॉक्टर क्या, डॉक्टर थोड़ी ना रोने लग जाता साथ में पेशेंट को और फैमिली मेंबर्स को साथ रोते देख के। नो, डॉक्टर उनको ठीक है दिलासा देता है, अच्छी बात करता है, स्वीट बोलता है, बढ़िया उनका हिम्मत बढ़ाता है और फिर सर्जरी करता है ना। अब समझो डॉक्टर का ही हाथ कांपने लगे सर्जरी में, क्या गड़बड़ हो जाएगी। डॉक्टर ही भावुक हो जाए, डॉक्टर ही रोने लगे, हाँ, डॉक्टर ही सर्जरी देखते हुए बेहोश हो जाए। इसीलिए तो फैमिली मेंबर्स और अलाउ नहीं है भाई। कुछ तो लॉजिस्टिक्स की बात है और ऊपर से भाई आपको क्या करना है देख के, देखोगे आप सर्जरी होते हुए और होते हुए भावुक ही हो गए ना और रोओगे ही।
लॉयर समझिए कोई केस चल रहा है, कोर्ट केस हो इत्यादि, अब जो केस है वो चिंता में वो रो रहे हैं, लेकिन वकील भी रोने लगे, चिंता करने लगे, काम बनेगा क्या? नहीं बनेगा भाई। वकील हैज टू स्टे स्ट्रांग, वकील has to be very sober. So वकील केस को तो लिया है, but he is not materially या he is not in that sense sentimentally, emotionally या materially absorbed, engrossed, diverted as his applicants are, as his, uh, clients are. Clients could be perhaps. तो हम संसार में देखो डिस्ट्रैक्शन में ही जीते हैं ना। We live honestly, we live in distraction, we live in diversion. Because we live in distraction तो हम डाइवर्ट होते रहते हैं। एंड डाइवर्ट क्यों हो रहे हैं बार बार? क्योंकि उस डिस्ट्रैक्शन में हमारा परमानेंट अट्रैक्शन बन ही नहीं पाएगा, इसीलिए डाइवर्ट। क्यों? आत्मा सतत सुख की खोज में है, आत्मा सतत आश्रय की खोज में, complete shelter, continuous shelter, complete सुख, उसी की खोज में, और वो मिल नहीं रहा है तो क्या फिर डाइवर्ट, कहीं और देखते हैं, कहीं और देखते हैं, कहीं और देखते हैं, jumping and hopping and catching चला आ रहा है, कहीं पे ठिकाना पक्का नहीं किया ना। और वही कृष्णभावनामृत में आके फिर वो ठिकाना पक्का हो जाता है, तो जंपिंग हॉपिंग कैचिंग की आवश्यकता नहीं है। फिर भगवान बोलते हैं तुम मेरी शरणागति लो भाई, फिर देखो कैसा जादू भरता हूँ मैं तुम्हारे जीवन में, हाँ, कैसा जादू भरता हूँ, कैसा प्रेम भरता हूँ। Then we won't be jumping, hopping, catching इधर उधर, no. Then we will find our resolve, fix ourselves. फिर भगवान हमसे जुदा नहीं होंगे। तो यहाँ कह रहे हैं देखो क्या कि मत्स्थानि सर्वभूतानि ना चाहते हम ना चाह हम तेषु अवस्थिता। All beings are in me but I am not in them. सभी मेरे में है लेकिन मैं उनमें नहीं हूँ। और छठे अध्याय में हम पढ़ के आए ना तीसरा श्लोक, इस भगवान क्या कहते हैं, यो मां पश्यति सर्वत्र सर्वं च मयि पश्यति तस्य हम प्रणश्यामि न च मे न प्रणश्यति। जो मेरे को सब जगह देखता है, I am never lost to me and he is never lost to me. एक जगह तो कह रहे हैं भगवान क्या, I am never lost to me and he is never lost to me. तो वो भक्ति की ना, वो चेतना की भाव है, जिसने अपनी चेतना से भगवान को पकड़ रखा है। ध्रुव महाराज ने पकड़ लिया था ना, प्रहलाद महाराज ने।
तो जिन्होंने भगवान को वैसे पकड़ रखा, भगवान उनके लिए कभी लॉस्ट नहीं है। तो उनके में भगवान पूरे एब्जॉर्ब्ड है और आउटसाइड में कहीं एब्जॉर्ब नहीं है। तो कहने का यही कि और देखें, सब कुछ, सब कोई, सब कुछ मेरे में है लेकिन मैं उनमें नहीं हूँ। मतलब भगवान has access to everyone and everything. Krishna has access to everyone and everything at the same time, any time, anywhere, throughout, complete, wholesome. Huh? But we may not have access to Krishna. We may not have access. Currently we do not have, uh, but we can get that access, we can gain that access. अभी हम भगवान को नहीं पहुंच पाते, पकड़ पाते। भगवान तो हमें कभी भी फोन घुमा के पकड़ सकते हैं। तो वो व्यवस्था बना दी ना भगवान ने, कर्म, इसीलिए लॉ ऑफ कर्मा, कर्मों का नियम बना दिया। लॉ ऑफ कर्मा बोलते हैं ना, कर्म तो मतलब क्या, एक्शन, कुछ क्रिया, कुछ करना। और लॉ मतलब क्या, नियम। और वो नियम क्या है भाई, कुछ भी किया तो नफा या नुकसान भुगतना ही पड़ेगा, या तो सुख या दुख, सुख भोगो या दुख भोगो। तो अब ये नियम है तो इसको बनाने वाला भी तो कोई होगा ना, अपने आप से थोड़ी ना आ गया नियम। तो वो बनाने वाला कौन? भगवान कृष्ण। कृष्ण ने बना दिया लॉ ऑफ कर्मा, फिर डिजायर्स, लॉ ऑफ अट्रैक्शन इत्यादि ये बना दिए ऐसे। और इसी के ऐसे ही चल के भगवान हमारे पास, भगवान can access us, he is accessing throughout. तभी देखिए ये जन्म मृत्यु जरा व्याधि एक्सेस है ना भगवान का हमारे ऊपर, पूरे कंट्रोल में है हम भगवान के, हम पूरे कंट्रोल में हैं भगवान के, लेकिन भगवान हमारे कंट्रोल में नहीं है। क्यों? हम मटेरियली एब्जॉर्ब्ड है। और भगवान तो क्या, कर्तुम अकर्तुम अन्यथा कर्तुम समर्थ इति, मतलब जो कुछ किया जा सकता है कर्तुम, that what that what which can be done, अकर्तुम that what which can not be done, अन्यथा कर्तुम, करते हुए को भी अनडन कर देना और नहीं करते हुए को भी कर देना। सारी पॉसिबिलिटी, सारी कॉन्ट्राडिक्शन, सब कुछ इजीली रिसाइड करती है भगवान में। सब कुछ इजीली अपना आश्रय, शेल्टर पाती है भगवान में। तो भगवान तो हम सबको कंट्रोल कर रहे हैं, लॉ ऑफ कर्मा से, प्रकृति के नियमों के अंतर्गत हम सभी के कंट्रोल कर रहे हैं। लेकिन हम सभी मिल जाए ना टोटल, वही जो सेट की भी बात करी ना, ऐसा नहीं है कि देखो सम थोड़ा सामान्य उदाहरण की हजार सेट बनाओ छोटे छोटे सर्कल और एक बड़ा सर्कल, तो अब वो छोटे छोटे सर्कल सब मिलके एडअप कर लें तो कृष्ण को पकड़ लेंगे ना। भगवान यही बता रहे हैं कि भाई देखो मैं पकड़ के बाहर हूँ। <laughs> I am independent authority, मैं पकड़ के बाहर हूँ। कैसी पकड़ के बाहर? मटेरियली अगर कोई भगवान को पकड़ना चाहे तो अनादिकाल लग जाएँगे, नहीं पकड़ पाएगा, एकदम भी नहीं पकड़ पाएँगे। ये ब्रह्मा जी के फिर से उद्गार हैं, दसम स्कंद के चौदहवें अध्याय में स्तुति गाते हैं ना, तो भगवान ब्रह्मा जी खुद कहते हैं, अथापि ते देव पदम भुजे द्वय प्रसाद लेशानु अनुगृहीत एव ही जानाति तत्वन भगवान महिम्नो नाचे अन्य, मेरे को भी बराबर स्मरण नहीं आ रहा है, बट दसवां स्कंद चौदहवां अध्याय और श्लोक संख्या उनतीस, हाँ ब्रह्मा जी उसमें कहते हैं कि भाई कोई स्पेकुलेट करे और बोले, अनादिकाल लगा दे स्पेकुलेट करने में, फिर भी भगवान को रत्ती मात्र भी नहीं जान पाएगा, एकदम भी नहीं। हम्म? लेकिन जिसने आपकी कृपा प्रसाद को पाया वो ही आपको जान सकता है। यही बात है, भगवान यही कह रहे हैं। देखो भगवान कह रहे हैं देखिए कि मैं उन्हीं को मिलता हूँ या उन्हीं को अपने आप को जनाता हूँ जिनको मैं जना जनाना चाहता हूँ, जिनसे मैं मिलना चाहता हूँ, है ना। अभी वही पहले भी बात कर रहे थे ना, मोदी जी का हमेशा एक्सेस है हमारे ऊपर, है ना। भारत के प्रधानमंत्री वो ही कैन किसी भी भारतीय को कभी भी उठा सकते हैं ना, और भाई दिल्ली बुला सकते हैं। मोदी जी का हम पूरा एक्सेस है हमारे ऊपर, प्रधानमंत्री राष्ट्रपति का पूरा एक्सेस है। लेकिन हमारा एक्सेस हम कभी भी उठा के बोल सकते हैं क्या मोदी जी आओ ना, हमारा नहीं है। प्रोवाइडेड अगर हम मोदी जी के ट्रस्ट के अंदर आ गए, उनकी internal committee, internal membership, internal group के अंदर आ गए, then yes, then we can easily get a date from Modi ji. We can then have a relationship further more easy with Modi ji, है ना, अदरवाइज नॉट. तो सब हम भगवान के एक्सेस में, कंट्रोल में है, लेकिन ऐसा नहीं है हम सबको सम अप कर दें हम तो भगवान भी कंप्लीट। जैसे अगर कोई चतुराई दिखाए ना कि भाई मैं सारे ब्रह्मांड को, ब्रह्मा जी फिर से कहते हैं कि भाई अगर कोई सारे ब्रह्मांड के एटम्स को, पार्टिकल्स को, सब कुछ को समहाउ समझे, गिन भी ले, पढ़ भी ले, समझ भी ले, तो भी ये नहीं है कि फिर sum total we have understood Krishna. इस sum total material elements creation atoms को हम अगर कंबाइन कर भी लें, जोड़ भी लें, पढ़ भी लें, समझ भी लें, somehow still Krishna is far off. इसीलिए कहते हैं ना, जहाँ से ये मटेरियल साइंस खत्म होती है वहाँ से स्पिरिचुअल साइंस शुरू होती है। जहाँ से मैटर खत्म होती है ना, ये सीमा है ना, मैटर की लिमिटेशन यहीं पे भगवान बता रहे हैं। देखो ये कितना सुंदर श्लोक है, देखो मेरे को तो साइंस की इतनी समझ नहीं है, वास्तव में एकदम ही नहीं है, फिजिक्स बायोलॉजी केमिस्ट्री इत्यादि। हम्म? लेकिन जो साइंस के स्टूडेंट हैं, सिंसियर स्टूडेंट हैं, जो भगवान को समझना चाहें, कितना सुंदर भगवान कह रहे हैं, मया ततम इदम सर्वम जगत अव्यक्ता मूर्तिना मत्स्थानि सर्वभूतानि न चान्तेषु अवस्थिता। All beings are in me but I am not in them. तो ऐसा नहीं है कि हम समहाउ, वैसे तो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, लेकिन चलो थ्योरी में कोई बोल भी दे तो हम सब कुछ ऐड भी कर लेना और सम टोटल और समझ भी पा ले कैसे तैसे उसको रिकॉर्ड इत्यादि, तो भी भगवान एक्सेस से बाहर है, हमारी पकड़ से बाहर है, समझ से बाहर है। इसीलिए जहाँ पे मटेरियल साइंस अपनी लिमिट को पाता है, अपनी हाइट्स को पाता है, थक जाता है जहाँ भाई बस और नहीं, वहाँ से भगवान शुरू करते हैं कि हो गया तुम्हारा, बस हो गया, अब मैं बोलूं। यही ना, अर्जुन ने अपनी लिमिट पा ली भाई, अर्जुन ने अपनी लिमिट पा ली और भगवान को स्वीकार कर दिया, उन्होंने अनुमोदन कर दिया, एक्नॉलेज कर दिया with freeness, without any confusion, without any ये हेजिटेशन, बिना किसी झिझक के उन्होंने बोल दिया भगवान को, भगवान अब मेरे सामर्थ्य के बाहर है, अ, मैं हार गया हूँ, मैं थक गया हूँ, मेरी इतनी औकात है, मेरी इतनी सीमा है, अब आप कृपा करके, मैं आपका शिष्य बनता हूँ, आप कृपा करके मेरा कल्याण करें और अल्टीमेट कल्याण करें। ये नहीं केवल युद्ध की बात नहीं है, जीवन की बात है पूरी की पूरी। तो जहाँ मटेरियल साइंस अपनी लिमिट हाइट्स पालेगा वहाँ से भगवान शुरू है। इसीलिए ना ये भक्ति विनोद ठाकुर जी वैष्णव आचार्य हमारे सॉन्ग्स और के माध्यम से इत्यादि वैष्णव गीत के माध्यम से भजन से हमें समझाते ना, क्या ये मटेरियल एकेडमिक विद्या है ना, नाम यश ये सब भजने बाधा।
भौतिक ज्ञान, मटेरियल इंटेलिजेंस, बुद्धि, कैलकुलेशन, फिलोसोफराइजिंग या इतना ना एक प्रकार से गूगल ही बन जाना है, ये पता वो पता ये पता वो पता है। देन अपने शरीर को लेके, अपने बुद्धि को लेके, अपने लुक्स को लेके, अपने ज्ञान, अपने बल को लेके, अपनी सुंदरता को लेके, अपने फेम फेम को लेके इत्यादि, कितने कॉन्टेक्ट्स हैं, इतना पैसा है, ये सबको लेके, ये सब बाधा है भजन में। कुंती महारानी भी यही कहती है। जन्म ऐश्वर्य श्रुत शिविर एद माना मद पुमान, बाप रे पागल बना दे ये मद है ना, इंटॉक्सिकेटेड कर देता है। मटेरियली कोई एंग्रॉस्ड हो तो जन्म ऐश्वर्य, ऐश्वर्य जन्म, उसको बर्थ का बहुत गुमान होता है ना, पता है मैं किस स्कूल परिवार में हूँ, कहाँ किस घर में हूँ, कहाँ से हूँ। जन्म ऐश्वर्य श्रुत श्रीभीर है ना, जन्म ऐश्वर्य मतलब संपन्नता, ऑपुलेंस। हमारे घर में तो बचपन से ये था वो था इत्यादि। श्रुत लर्नेड, इतना पढ़ा लिखा हूँ मैं, मेरे पिताजी ये पढ़े, मेरे दादाजी ये पढ़े। कई जगह है ना देखो, नाम में ही अपना सब कुछ लगाते हैं, स्कूल कॉलेज डिग्री क्या कुछ, शादी ब्याह में सब कुछ, हाँ भाई इतने पढ़े लिखे। जन्म ऐश्वर्य श्रुत और उससे सबसे बड़ा श्री भीर, सुंदरता का गुमान, बाप रे। एदमाना मद पुमान नैव अर्थातुम नैव अभिधातुम त्वाम अकिंचन गोचर। कुंती महारानी अपनी स्तुति में कहते हैं श्रीमद् भागवतम के, देखिएगा पढ़िएगा आप लोग प्रथम स्कंद का आठवां अध्याय का छब्बीसवां श्लोक। त्वाम अकिंचन गोचर है, भगवान किनके गोचर होते हैं? गोचर मतलब किनके एक्सेस में, कौन भगवान को एक्सेस कर पाता है? जो अकिंचन भाव में स्थित हो, मतलब नो पॉजेशन, जो उस भाव में कि भाई मैं कुछ पॉजेस नहीं करता, ये मेरा नहीं, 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 मेरे नहीं। क्या पॉजेशन है तो तुम्हारी? केवल भगवान आप मेरे हो, आप मेरे हो। उस भाव को तब फिर भगवान अव्यक्त नहीं रहेंगे, पर्सनली मैनिफेस्ट हो जाएंगे। और इसीलिए साधु संग और इसीलिए गुरु पादाश्रय दीक्षा अनिवार्य है। दीक्षा स्वीकार करना, गुरु पादाश्रय लेना, ऐसे बढ़ना। ठीक है, कोई प्रश्न जिज्ञासा या कुछ कहना चाहे? श्लोका तो बहुत ही मधुर है, बहुत प्रिय है, बहुत सुंदर है, बहुत गहरा भाव भी है।
Any thoughts, questions और कमेंट्स और क्लैरिफिकेशन? जैसे वो बात करी ना, क्या बोलते हैं इसकी सेल्फिशनेस की भी, तो संसार में तो देखिए जो सेल्फिशनेस की बात है वो संसारी सेल्फिशनेस में क्या रहता है ना कि भाई मेरा काम बन जाए, मैं आगे निकल जाऊं, मेरी बात हो जाए, मेरा काम बन जाए ना। लेकिन भक्ति में ऐसा नहीं है कि भक्तों में परस्पर ऐसा सेल्फिशनेस नहीं रहता कि भाई तेरे से पहले मेरी सोलह माला हो जाए, हम्म, तेरे से पहले मैं जल्दी से ये कर लूं, मैं ये कर लूं, वो कर लूं, हाँ मैं सीख लूं तुमसे पहले, मैं आगे बढ़ जाऊं तुमसे पहले, ना, ऐसा नहीं होता भक्ति में। वो सेल्फिशनेस नहीं है कि भाई ओहो ए, ये श्लोका मेरे को पता चला, ये श्लोका मैं कंठस्थ कर लेता हूँ, ये बुक मेरे पास है, मैं छुपा के मैं पढ़ लेता हूँ, तुम्हें नहीं दूंगा ना, ऐसा सेल्फिशनेस नहीं होता भक्ति में। जो सेल्फिशनेस की बात है वो अपने आप को सेफगार्ड करने वाली बात है, अपने आप को प्रोटेक्ट करने वाली बात है, उसमें अलाउड है सेल्फिश होना। अदरवाइज तो प्रॉपर डिस्क्रिमिनेशन नहीं है ना, वरना क्या होगा, गंगा गए गंगा दास, यमुना गए यमुना दास, है ना। फिर दोस्त भी बुलाए आ टीवी देखते हैं, हाँ टीवी देखता हूँ। फिर डिवोटी दोस्त बुलाए आओ माला करते हैं, हाँ आओ माला करता हूँ। भैया तुम सभी जगह हाँ हाँ ठीक हो, हाँ, ऐसे नहीं ना। तो उसमें सेल्फिश होया हुआ ठीक है कि कई जगह ना we have to tell no, we have to say no, और कहाँ पे यस बोलना। ठीक है, अगला देखें क्या। तो Bhagavad Gita अध्याय नौ श्लोक संख्या पाँच। न च मत्स्थानि भूतानि पश्य मे योगमैश्वरं भूतभृन्न च भू न च भूतस्थो ममात्मा भूतभावन। मैं आप पढ़ पाओगे क्या?
तथापि मेरे द्वारा उत्पन्न सारी वस्तुएं मुझमें स्थित नहीं रहती। जरा मेरे योग ऐश्वर्य को देखो। यद्यपि मैं समस्त जीवों का पालन भरता हूँ और सर्वत्र व्याप्त हूँ, लेकिन मैं इस विराट अभिव्यक्त का अंश नहीं हूँ, क्योंकि मैं सृष्टि का कार्य कारण स्वरूप हूँ।
तात्पर्य भी पढ़ पाओगे?
भगवान भगवान का कथन है कि सब कुछ उन्हीं पर आश्रित है।
हम्म, मत्स्थानि सर्वभूतानि। हम्म।
इसका इसका अन्य अर्थ नहीं लगाना चाहिए। भगवान इस भौतिक जगत के पालन तथा निर्वाह के लिए प्रत्यक्ष रूप से उत्तरदायी नहीं है। कभी कभी हम
एटलस।
एटलस को एटलस को अपने कंधों पर गोला उठाए देखते हैं। वह अत्यंत थका लगता है और इस विशाल पृथ्वीलोक का धारण किए रहता है। हमें किसी ऐसे चित्र को मन में नहीं लाना चाहिए जिसमें कृष्ण इस सृजित ब्रह्मांड को धारण किए हुए हैं। उनका कहना है कि यद्यपि सारे वस्तुएँ उन पर टिकी हैं, किंतु वे पृथ्वी किंतु वे पृथक रहते हैं। सारे लोग अंतरिक्ष में तैर रहे हैं और यह अंतरिक्ष परमेश्वर की शक्ति है, किंतु वे अंतरिक्ष में भिन्न है, वे पृथक स्थिर है। अतः भगवान कहते हैं कि यद्यपि से सब सचित पदार्थों पदार्थ मेरी
अचिंत्य।
अचिंत्य शक्ति पर टिके हैं, किंतु भगवान के रूप में से उनका पृथक रहता है। यह भगवान का अतिचयन
अचिंत्य।
अचिंत्य
ऐश्वर्य है।
ऐश्वर्य है।
अचिंत्य मतलब? चिंत्य मतलब? चिंत्य मतलब जो हमारे मानस पटल में बैठ जाए, जिसको हम अपने मन बुद्धि के अंदर फिट करा सकें, समझा सकें, समझ सकें, जिसको कंप्रीहेंड कर सकें, वो चिंत्य जो हमारे कैलकुलेशन के अंदर आ जाए वो चिंत्य। अचिंत्य मतलब जो हमारे कैलकुलेशन के परे है, इनकंसीवेबल, जो हमारी समझ के परे है। लेकिन ऐसी बात नहीं है कि वो है नहीं, है जरूर, लेकिन हमारी समझ के परे है।
हम्म, नेहा पढ़ पाओगे क्या? वैदिक कोश निरुक्ति में कहा गया है युजन युजते नेन दुर् दुर्गतेषु कार्येषु परमेश्वर। हाँ कार्येषु। ठीक है हर्षा आप पढ़िए। परमेश्वर अपनी शक्ति का।
परमेश्वर अपनी शक्ति का प्रदर्शन करते हुए अचिंत्य आश्चर्यजनक लीलाएँ कर रहे हैं। उनका व्यक्तित्व विभिन्न शक्तियों से पूर्ण है और उनका संकल्प स्वयं एक तथ्य है। भगवान को इसी रूप में समझना चाहिए। हम कोई काम करना चाहते हैं तो अनेक विघ्न आते हैं और कभी-कभी हम जो चाहते हैं वह नहीं कर पाते। किंतु जब कृष्ण कोई कार्य करना चाहते हैं तो सब कुछ इतनी पूर्णता से संपन्न हो जाता है कि कोई सोच नहीं पाता कि यह सब कैसे हुआ। भगवान इसी तथ्य को समझाते हैं। यद्यपि वे समस्त सृष्टि के पालक तथा धारण करता हैं, किंतु वे इस सृष्टि का स्पर्श नहीं करते। यद्यपि वे समस्त सृष्टि के पालक तथा धारण करता है, किंतु वे इस सृष्टि का स्पर्श नहीं करते। केवल उनकी परम इच्छा से प्रत्येक वस्तु का सृजन, धारण, पालन एवं संहार होता है। उनके मन और स्वयं उनमें कोई भेद नहीं है, जैसा हमारे भौतिक मन में और स्वयं हम में भेद होता है, क्योंकि वे परमात्मा हैं। साथ ही वे प्रत्येक वस्तु में उपस्थित रहते हैं, किंतु सामान्य व्यक्ति यह नहीं समझ पाता कि वे साकार रूप में किस तरह उपस्थित हैं। वे भौतिक जगत से भिन्न हैं तो भी प्रत्येक वस्तु उन्हीं पर आश्रित है। यहाँ पर इसे ही योगम ऐश्वरम अर्थात भगवान की योग शक्ति कहा गया है।
तथापि मेरे द्वारा उत्पन्न सारी वस्तुएँ मुझमें स्थित नहीं रहती। जरा मेरे योग ऐश्वर्य को देखो। यद्यपि मैं समस्त जीवों का पालक भरता हूँ और सर्वत्र व्याप्त हूँ, लेकिन मैं इस विराट अभिव्यक्ति का अंश नहीं हूँ, क्योंकि मैं सृष्टि का कारण स्वरूप हूँ।
हम्म, गजब के तात्पर्य प्रभुपाद के है ना। यद्यपि मैं समस्त जीवों का पालन करता भरता हूँ और सर्वत्र व्याप्त हूँ, लेकिन मैं इस विराट अभिव्यक्ति का अंश नहीं हूँ ना। कहने का मतलब भगवान में मैटर नाम की कोई चीज नहीं है। भगवान कहने का मतलब भगवान इस भौतिक जगत के नहीं है। Is not a product of material energy. हम मैटर में आश्रित हैं, भगवान आश्रित नहीं है मैटर में। हम देखो, हम काल पे आश्रित हैं, हम कर्म पे आश्रित हैं, हम अपनी इच्छाओं पे आश्रित हैं, अपने स्वभाव, संस्कार, इन सब पे हम आश्रित हैं। लेकिन भगवान आश्रित नहीं है। भगवान तो भगवान बाय डिफॉल्ट ना, देखो ये तो एकदम बेसिक अंडरस्टैंडिंग ही होनी चाहिए हमारी कि भगवान मतलब बाय डिफॉल्ट जो भगवान है, है ना। भगवान मतलब by default one is all good. भगवान मतलब default by default one who is supreme, all creator, almighty, one who is the source of everyone and everything, from whom everything and everyone has come about, all powerful, all capable, all knowable, all pervading. और भगवान मतलब व्यक्ति, एक पर्सन, दिव्य पुरुष। वो कौन है? krishna है। ये भगवान अपना परिचय दे रहे हैं हमें यहाँ पे। Bhagavad Gita में भगवान अपना परिचय दे रहे हैं हमें यहाँ पे। देखे, ये भगवान सर्वत्र ओतप्रोत हैं। जैसे प्रभुपाद उदाहरण देते हैं ना, एनर्जी तो सर्वत्र है। अब कोई इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हो, उसको पता है कि इलेक्ट्रिसिटी कैसे फ्लो हो रही है, और वो अपनी skill, training, study, knowledge, experience से क्या पानी है उसको गर्म भी कर सकता है, ठंडा भी कर सकता है ना। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का यूज करके पानी को कैसे गर्म कर दे या कैसे ठंडा कर दे, है कि नहीं? है तो पानी at the end of the day. उसी प्रकार हमारी चेतना है, या तो दूषित या पूर्ण शुद्ध। अभी हमारी कैसी है? मिक्स्ड चेतना, ज्यादा दूषित परहैप्स, कम शुद्ध है। मिक्स्ड मोड्स में हम जीते हैं, मिक्स्ड चेतना।
बद्ध जीवन और हल्का सा कुछ कृष्णभावनामृत ज्ञान, समझ, स्प्रिया, प्रेम, क्रिया। अदरवाइज तो पूरा मैटर डोमिनेटेड। भगवान मैटर डोमिनेटेड नहीं है। और अगर हम भगवान का आश्रय लें, भगवान की शरणागति लें, भगवान का नाम जब भजन करें, तो हम भी मैटर डोमिनेटेड नहीं रहेंगे, हम भी मैटर से फ्री हो जाएँगे और हम भी परम गंतव्य, परम स्थान, अपने शुद्ध स्वरूप, शुद्ध चेतना को हम पाएँगे। ये भगवान अपने बारे में हमें समझा रहे हैं, बता रहे हैं। और हम देखें ना बचपन में, एटलीस्ट शायद हम हमने देखा होगा ना, आज के डेट में शायद नहीं दिखाते होंगे, छोटे में वैसे बचपन में देखा होगा ना हमने, वो एटलस, एक ग्लोब और एक व्यक्ति दिखाते हैं कि इतना हट्टा खट्टा होता है, लंबा चौड़ा, लेकिन बूढ़ा सा एकदम, हम्म, बड़, बड़, बड़ा बुजुर्ग, और जैसे बोझ उठा रखा हो, भार उठा रखा है। तो भगवान ऐसा नहीं है, सब कुछ भगवान में स्थित है। तो मतलब ये नहीं है कि ओ Krishna must be a fat person, big belly. हाँ, भगवान की पेट बढ़िया है एकदम, लेकिन कोई ऐसा नहीं कि भार उठा रहे हैं भगवान। जैसे देखो, माँ बाप को भी बच्चे को पालना इत्यादि ऐसा भार नहीं लगता, हम्म, नहीं लगता, लेकिन जब हृदय की बात हो इत्यादि। अब जब बच्चे माँ बाप के कहे अनुसार नहीं रहे तो उनको भार लगता है, कष्ट होता है। उसी प्रकार भगवान को हमारा पालन भरण पोषण करना एकदम भार नहीं लगता, कोई भार नहीं है कृष्ण के लिए। लेकिन जब हम मैटर मैटर में इतना वो एंगेज्ड एंग्रोस्ड हो जाते हैं ना, तो yes that upsets Krishna, that yes that hurts Krishna, that disturbs him. वो कंसर्न जरूर है ना भगवान का, बॉदर फ्रस्ट्रेट नहीं होते भगवान, बॉदर नहीं होते, हाँ, लेकिन कंसर्न जरूर है, कह रहे ना कंसर्न है तभी तो भगवान ने देखो देखिए, नहीं तो क्या सृष्टि की रचना करके छोड़ देता ना ऐसे ही। नो, कंसर्न है बाबा, इतना कंसर्न है तभी तो ना, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। स्वयं आते ना भगवान, स्वयं। अजो अपि सन अव्ययात्मा भूतानाम ईश्वरो अपि सन प्रकृति स्वाम अधिष्ठाय संभवामि आत्म मायाया। स्वयं से आते हैं ना, अपनी आत्म माया से आते हैं भगवान। केयर कंसर्न है ना हमारे लिए। Bhagavad Gita दिया, प्रवचन ये पाठ किया, अपना नाम दिया, हाँ? विग्रह रूप में भगवान प्रकट होते हैं, साधु संग धाम शास्त्र दिए।
और अपना अपने ही मैनिफेस्टेशन श्री गुरु के रूप से भगवान आविर्भाव हो जाते हैं। और सोचो कितनी कृपा है भगवान की। तो थ्रू आउट हमें यही लगेगा भाई भगवान ही सब कुछ कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, we are just messing things up, हम तो गड़बड़ घोटाला कर रहे हैं। And Krishna is so much patiently encouraging us, guiding us. कितनी कृपा है भगवान की, भगवान हमें पास्ट भुला देते हैं। अगर देखो पास्ट दुखी हो इसलिए भुला देते हैं, कोई बोले पास्ट सुखी हो तो अब भाई सुखी रहेगा और अभी प्रेजेंट में नहीं हो तो फिर तुम वैसे दुखी रहोगे, है ना। पास्ट में कितना सुखी था, जैसे हो सकता है ना, मेरे तो पियर में हमारी तो ये गाड़ियाँ थी, ये था वो था, सब बढ़िया था, किस ससुराल में आ गई हूँ देखो। पास्ट दुखी हो तो गड़बड़, पा, पास्ट भुला देना ये कृपा है भगवान की, कृपा ही है भगवान की। प्रेजेंट को हम फिर एंजॉय नहीं कर पाएंगे, जी नहीं पाएंगे, रेलिश नहीं कर पाएंगे। और कृष्णभावनामृत पूरा हमारा फ्यूचर प्रेजेंट को संवार के पूरा प्रेजेंट ही हमारा, हर मोमेंट ही प्रेजेंट है ना, टाइमलेस। अब देखिए Bhagavad Gita के ये दर्शन, ये विजडम टाइमलेस है ना, टाइमलेस है पूरा का पूरा। टाइमलेस इन द सेंस ऐसे भी किसी टाइम प्लेस सर्कमस्टेंस में बंधा हुआ नहीं है। आज भी न, नूतन नवीन है, दस साल बाद भी, दस हजार साल पहले भी, हाँ, कहीं पे भी पढ़ें, कभी भी पढ़ें, कहीं से भी पढ़ें, उसी प्रकार हमारा सुख भी ना एकदम स्थायी रहेगा और बढ़ता रहेगा। तो भगवान की ऐसी नहीं है पिक्चर छवि कि भगवान कोई बूढ़े व्यक्ति है, बहुत बोझ उठा के रखा है, हाँ, और कष्ट हो रहा है ना, भगवान को कोई कष्ट नहीं हो रहा। इस संसार की रचना करने में, ध्वंस करने में, हमें संभालने में, आश्रय देने में कोई कष्ट नहीं हो रहा भगवान को। माँ बाप को कष्ट होता है क्या? और अगर कष्ट भी हो भगवान को तो वो पर्सन, भगवान को बहुत प्रसन्नता होती है जब कोई जीव उनका आश्रय लेता है, उनकी शरणागति लेता है, बोलता है भगवान please look after me, take care of me. तो भगवान टेक केयर लुक आफ्टर कैसे करते हैं? स्पिरिचुअली। और हमारे क्या समझ है, look after me, take care of me मतलब थोड़ा मटेरियल, थोड़ा क्या हमारी समझ यही रहती है, materially look after me, take care of me, मेरी जॉब ठीक चले, कमाई आती रहे, घर बना रहे, चोरी चकारी नहीं हो, ट्रेवल सेफ हो इत्यादि ऐसे करके। बट krishna मटेरियली हमसे एकदम भी अटैच नहीं है, कनेक्टेड नहीं है, क्योंकि भगवान को मैटर समझ में नहीं आता।
और हमें स्पिरिट समझ में नहीं आता, स्पिरिचुअल एसेंस समझ में नहीं आता। तो गैप है, और वो गैप को ब्रिज करने के लिए साधु संग, उस गैप को भरने के लिए, पूरा करने के लिए, बराबर करने के लिए, सही करने के लिए साधु संग है फिर। तो ये भगवान अपने योग ऐश्वर्य को बता रहे हैं। देखो कि Krishna is not a product of this world, Krishna is anything but material. और हम भी अपने स्वरूप में, लेकिन अभी हम अपने स्वरूप और स्वभाव से अवगत नहीं, उस अनुसार जीते नहीं, इसीलिए हम मारे मारे भटकते फिरते हैं। और साधु संग करके शुद्ध भजन में अपने आप को जोड़ के हम अपने शाश्वत शरीर, शाश्वत सेवा को प्राप्त कर सकते हैं और उसमें शाश्वत सुख को अनुभव करेंगे। हाँ? कोई प्रश्न, जिज्ञासा या आप लोग कुछ कहना चाहो? ये मत स्थानी सर, हाँ जी बोल।
जो
हाँ?
पास्ट के बारे में जो हम बात करते हैं कि we should not carry a baggage, but I mean it's easier said than done.
hmm,
तो मुझे लगता है कि what is the best practice,
हाँ। What is the best?
practice क्या होनी चाहिए हमारे लिए कि uh, हम लोग इसको बहुत ही स्वाभाविक वे में प्रैक्टिस कर सकें कि पास्ट चाहे जो भी हो वो प्रेजेंट को इफेक्ट ना करे या इम्पैक्ट ना डाले।
हाँ, बढ़िया प्रश्न है। हाँ, हाँ, ट्रू, वेरी नाइस क्वेश्चन। तो देखो, लाइफ तो लुक फॉरवर्ड टू है ना, फ्यूचर को ही संवारने के लिए, फ्यूचर को ही देखने के लिए है, प्रेजेंट को पकड़ने। तो ये फ्यूचर शेप अप हो जाएगा अगर प्रेजेंट को संभाल लिया। तो इसमें प्रैक्टिस है ना, इजियर सेड देन डन, बहुत सुंदर बोला आपने, वास्तव में इजियर सेड देन डन। भगवान ने भी बोला ना, <laughs> अर्जुन ने बोला कि भाई मन काबू में नहीं कर पाऊँगा, स्वयं का मन नहीं कर पाऊँगा काबू में, वायु को कर लूँगा काबू में। सोचो है ना, हम दूसरों को काबू में कर लेंगे, इसको काबू में, उसको काबू में, जो कुछ external I would try to control, जो मेरे बस का वो नहीं कर सकता। तो भगवान ने अनुमोदन किया, हाँ कंडीशन स्टेट में ऐसा ही होता है, क्योंकि हम पास्ट और फ्यूचर में इतने रहते हैं कि भाई प्रेजेंट को खुद को ही नहीं संभाल सकते हम, औरों को संभालने में इतना रहते हैं हम। हाँ, तो भगवान ने अनुमोदन करते हुए कहा ना, अभ्यास योगेन तु कौन्तेय वैराग्य न च गृह्यते। बाय सूटेबल प्रैक्टिस, बाय अभ्यास, हाँ, और वैराग्य, डिटैचमेंट, ये दो कई चीजें ना Bhagavad Gita में जो शिक्षाएँ, इंस्ट्रक्शंस है, सदाबहार है, हमेशा के लिए शाश्वत है। तो क्या वैराग्य, वैराग्य उत्पन्न करना और अभ्यास, सूटेबल प्रैक्टिस, उससे फिर हम पास्ट को धीरे-धीरे छोड़ेंगे। एक्सपीरियंस बहुत अच्छी चीज़ है। देखिए, ये ज्ञान कैसे बने? एक तो अनुभव से आता है ज्ञान, है ना, और अनुभव भी कैसे, मिस्टेक्स और करके सीख के लर्न करके, है ना, वैसे। और डिसीजन मेकिंग स्ट्रांग बनाए, मैच्योरिटी होगी तब। तो ये आएगा एक साइक्लिकल इफेक्ट के अनुसार इत्यादि, by regular practice and suitable practice and detachment. Practice मतलब क्या? Yoga practice, spiritual practice, Krishna Bhavanamrita practice, नाम जप, विशेष करके नाम जप, Bhagavad Gita भागवतम का अनुशीलन, उससे पास्ट नहीं खलेगा। देखो भगवान यही ना, इसका उत्तर बताऊं, जब हम अपने आप को पहचानेंगे, जानेंगे ना हमारा स्वरूप क्या है, हमारा, मेरी पहचान क्या है, जब मैं अपने आप को समझूंगा ना मैं krishna का हूँ, मैं krishna के लिए हूँ, krishna का हूँ, भगवान की सेवा, भगवान से मेरा अटूट अनादिकाल से संबंध है, तो मैं अपने आप को डाइवर्ट नहीं करूंगा, डिस्ट्रैक्ट नहीं करूंगा, पास्ट से हॉन्ट नहीं होऊंगा। I will be able to let go, give up, I will be able to forgive. एक हर्षा आप पढ़ना आज ही अभी इसके बाद आ, भागवतम का, और शेयर करो, स्क्रीन से कर सको, वेदा बेस खोलो, Bhagavatam canto 10 chapter 14 text 8। तो जब हम अपना पहचान, अपनी आइडेंटिटी हम समझ पाएंगे ना, क्या मेरी आइडेंटिटी है और क्या मेरी एक्टिविटी है, एंगेजमेंट है, फंक्शनिंग है, तभी हम पास्ट को छोड़ पाएंगे, वरना पास्ट हॉन्ट करेगा हमें। क्या देखो, अ, घर पे चोरी हो गई, ये हो गया, एग्जाम में फेल हो गया, इंटरव्यू फेल हो गया, ये नुकसान हो गया, ऑल सच हेल्थ, तो वो पास्ट हॉन्ट करते रहेगा किसी ना किसी प्रकार से, टाइम टू टाइम। या सास ने ये बोल दिया, ननन ने ये बोल दिया, बॉस ने ये बोल दिया, है ना, पत्नी ने ये बोल दिया या पति ने ये बोल दिया, तो ये सब क्यों इफेक्ट होगा? क्योंकि हमारी आइडेंटिटी अभी तक सॉर्ट आउट नहीं करी है। और जब आइडेंटिटी, नाम जप में इसीलिए ना चिंतन करना अपने स्वरूप का, अपनी पहचान का, मैं कौन हूँ, किसका हूँ, किस लिए हूँ, तो फिर पास्ट नहीं हमारा आएगा। और ये विथ प्रैक्टिस, जैसा बोला ना, विथ प्रैक्टिस और सही संग में, सही संग में वो विजन बने, फोकस बने। और ये रियलाइजेशन को पाना है कि everything in this world Krishna has designed is in a way to bring us closer to him.
Chapter 14 text 8। Everything Krishna has built in this world is in a way to bring me closer to him. और अभी भी प्रेजेंट मोमेंट में मेरे जीवन में जो कुछ मेरे साथ घट रहा है, हो रहा है, वो भगवान की कृपा ही है और वो भगवान का प्रयोजन है कि हम उस भगवान के पास आए, हम भगवान से संबंध बनाए स्पिरिचुअली पूरा का पूरा। वो तो भगवान मेरे ही प्यूरिफिकेशन, मेरे ही भला के लिए सब कुछ कर रहे हैं, provided we let Krishna work freely. अनुवाद पढ़िए केवल, read translation only Harsha.
My dear Lord, one who earnestly waits for you to bestow your causeless mercy upon him, all the while patiently suffering the reactions of his past misdeeds and offering you respectful obeisances with his heart, words, and body, is surely eligible for liberation, for it has become his rightful claim.
ये ब्रह्मा जी बहुत सुंदर है भागवतम का दसम स्कंद का, थोड़ा पर्सनली स्पीकिंग तेरहवा और चौदहवा अध्याय बहुत सुंदर लगता है, क्योंकि ब्रह्म विमोहन लीला ना, गजब की लीला करी है भगवान ने और गजब के उद्गार स्तुति गाए हैं ब्रह्मा जी ने, धन्य हो। और फिर सोलहवां अध्याय भी नाग पत्नियाँ स्तुति गाती हैं, कालिया दमन किया भगवान ने और नाग कन्या नाग पत्नियाँ स्तुति गाती हैं भगवान की, कितना सुंदर। चौबीसवां अध्याय गजब का, गोवर्धन लीला ना, भगवान ने गिरिराज गोवर्धन जी का धारण किया गोवर्धन को, तो वो, और फिर इंद्र भी आते हैं बाद में, क्षमा याचना करते हैं, स्तुति गाते हैं। तो ये अब देखिए
So, liberation कैसे हासिल होगा? It says is surely eligible for liberation, for it has become his rightful claim.
<laughs> तो जो नो कंप्लेंट जोन में आ गया तो वो लिबरेटेड हो गया ना फिर, है ना? क्योंकि देखो वो कोई कंप्लेन नहीं कर रहा ना, वन हु वो one who earnestly waits for you to bestow your causeless mercy.
Hmm.
देखो ये स्टेज में कब आएँगे, जब हम भगवान को समझें, अपने आप को समझें, तभी हमारा पास से हम छूट पाएँगे, तभी। तो जिसने भगवान को समझा, आप अपने आप को समझा ना, वो ही अर्नेस्टली वेट करेगा। केवल वेट नहीं, ऐसा नहीं चलो ठीक है भगवान जब करना कर देंगे, अब मैं जान गया आपको भी और आप भी, है ना, मैं करते रहता हूँ माला अपनी, अब भगवान आपको जब बुलाना हो, ऐसा नहीं है भाई। कृष्णा भावना में it's a personal process, desperation चाहिए उसमें कि yes Krishna I want you, yes.
And at the same time we don't become restless also, we don't become impatient, है ना।
Right.
We have to be patient to not be impatient.
Right.
And at the same time appeal has to be there, Krishna I want you. ऐसा नहीं yes Krishna I would, of course Krishna I would want you, ऐसा थोड़ी ना। ये जो बोलते हैं of course Krishna I would want you, मतलब क्या कि भाई अभी मैं कहीं और हूँ, हाँ ठीक है अब तुम आ जाओ तो मैं भी तैयार हूँ ना। फिर मतलब भगवान को ये बोलने के लिए आर यू रेडी नाउ. अभी समझो भगवान आ जाए तो तुम्हारे घर पे टिंग टोंग, है ना, और पीताम्बर वस्त्र धारण किए हुए, हाँ, मुरली लेते हुए, मोर पंख धारण किए हुए आ जाए भगवान और टिंग टोंग, है ना, अपने ही निज रूप में आ जाए, हम समझ पाएंगे क्या, हम जान पाएंगे क्या?
<laughs> Mm. <laughs>
और बोले भगवान कि चलो मैं आया हूँ वैकुंठ से तुम्हें लेने के लिए, अपना विमान लेके आया हूँ, चलो साथ में। Are we ready? Are we ready? This is a personal question ना, we have to check out, are we there yet? या मेरी और कमिटमेंट्स हैं, ऑफिस की, जॉब की, घर परिवार की, इसकी उसकी, सोसाइटी, देश। Are we ready for Krishna's call?
Yeah.
तो यहाँ पे ये वही बोल रहा है जो अपने आप को प्रिपेयर कर रहा है, कर लिया, one who is ready for Krishna's call, he who is earnestly waits ना for you to bestow your causeless mercy upon him.
Mm. Mm.
और थ्रू आउट क्या पेशेंटली सफरिंग, कि भ- भगवान जो पास से, अब इसमें सफरिंग में देखिए ऐसा नहीं है कि दुख की, सुख भी ना वो भक्त एक भोग ही रहा है, भाई ये भी सुख का आ गया, अरे यार देखो ज्यादा रुपया हो जाना ये तो बहुत बड़ी समस्या है, बहुत बड़ी हेडेक है वास्तव में।
<laughs> Right.
ज्यादा दे, देखो धन से सुख है ये सुना है, धन से दुख है ये अनुभव कर सकते हैं एकदम। धन से सुख है इसको अनुभव करना बहुत कठिन है। धन से स्क्रीन हटा सकते हो चाहो तो, धन से सुख है इसको अनुभव करना बड़ा कठिन है।
Mm.
वो टिकता नहीं है ना, रहता नहीं है वैसा सुख। संसार में सुख को ही अनुभव करना कठिन है क्योंकि चपल है ना, फ्लिकरिंग आता जाता रहता है, कितना फ्लक्चुएटिंग है। धन से दुख को अनुभव करना बहुत एकदम वो हम कर सकते हैं, हम कितने पीड़ित हो जाते हैं, है ना। तो ये all the while patiently waiting, है ना, जो सफर कर रहा है, पेशेंटली सफरिंग। अब इस सफरिंग में सुख और दुख दोनों आ गया, ऐसा नहीं है कि केवल दुख ही सफर कर रहा है, सुख दुख दोनों आ गया।
जो वो पेशेंटली सफर करे जा रहा है, मतलब कोई कंप्लेन नहीं कर रहा भगवान को कि भगवान ये क्या कर दिया, ये क्या पकड़ा दिया इत्यादि ना। तो जो देखो कम आपका प्रश्न है ना लिबरेशन वाला, जो नो कंप्लेंट जोन में आ गया, जिसको भगवान अमेरिका में बिठा दिया, ठीक है भाई मेरे पास स्टेट्स की बात है, मिसडीड्स की बात है। लंदन में बिठा दिया पास में स्टेट्स, वृंदावन दिल्ली बिठा दिया, वृंदावन में बिठाएगा ऐसा नहीं बोलेगा पास्ट में स्टेट्स इत्यादि, लेकिन जिसको जहाँ पे भी बिठाया, हाँ भाई ठीक है। एंड संसार में लोग ऐसा बोलते हैं जिस हाल में रखे राम उस हाल में रहो राजी, अच्छी बात है, लेकिन वो राम को भजते नहीं है ना, वो तो अपने संसारी जीवन में हम चले आ रहे हैं। ओ फैक्ट्री चल रही, अच्छी बात है जी, ओ नहीं चली कोई नहीं भाई हम संतुष्ट में हैं, है ना। तो ये अपने आप को एक न्यूट्रल में रखने के लिए अच्छी बात है, लेकिन भगवान के साथ कनेक्टेड कहाँ है, कनेक्शन कहाँ है? हम अपने आप को न्यूट्रल रखना चाहते हैं at the same time connection, connecting with Krishna. Rather first connect with Krishna then become neutral, तभी बन पाएँगे, है ना। तो जो सब कुछ सुख दुख को सह जा रहा है, सह ही रहा है, सुख को भी सह ही रहा है, बाप रे बहुत गड़बड़ हो जाएगी। रुपया अगर ज्यादा आ गया ना, भयंकर हेडेक है। जॉब में प्रमोशन और ज्यादा मिल गया, ये सब बहुत हेडेक है भाई। रुपया आ गया, सोसाइटी में नाम हो गया इत्यादि, बड़ी हेडेक है भाई, विशेष करके धन के साथ। फिर प्रॉपर्टी खरीदूं नहीं खरीदूं, कहाँ रुपया लगाऊं कहाँ नहीं लगाऊं, कैसे सेफ रखूं, बैंक में डालूं इधर डालूं, फिर घर संभालूं, ये करूं, बहुत हेडेक है भाई। तो हम नहीं झेल पाएँगे सुख दुख। और जो झेल रहा है कंप्लेन नहीं करते हुए, भगवान की सेवा में सब कुछ लगाते हुए, तो भगवान बोलेगा ना कि भाई ये तो रफ एंड टफ बन गया, इसको मैं पैसा दे दूं तो भी ये दुख कंप्लेन नहीं करता, पैसा छीन लूं तो भी कंप्लेन नहीं करता, इसको चाहिए क्या भाई, इस, इसको तो मैं ही चाहिए हूँ, और कैसे भी रख लो ये फिर भी मैं ही, मेरे को ही मांग रहा है, तो भाई ये तो certainly is eligible for liberation. और देखिए यहाँ पे कौन, भगवान नहीं बोल रहे हैं, ब्रह्मा जी बोल रहे हैं, एक साधक के भाव, साधक के रूप में कि देखो साधक एक, ये हमारी अपील है ना भगवान को, होनी चाहिए ऐसी कि भगवान I am living rough and tough, I want to live rough and tough, I am trying to live rough and tough, है ना। Look Krishna, I was rough and tough, I didn't complain, I am not complaining. अब इस ग्राउंड में भगवान आप स्वीकार कर लो ना। तो साधक को ऐसा नहीं है कि भाई ओ ठीक है भगवान जब आप बुलाना चाहो बुला लेना, ना ना ना, है ना। भक्त भी बहुत चतुर कि भगवान इस बात से आप स्वीकार कर लो, ठीक है भगवान आपको पतित पे आप दया करते हो ना, मैं पतित हूँ भगवान आप तो दया कर दो, समहाउ और अदर मनूवर करके भगवान की कृपा को आकृष्ट करना है और उसको व्यवहार में भी लाना है ना। तो ये नो कंप्लेंट जोन में आना ही है। और ऐसे ही ना हम पास से अपने छूट पाएँगे। जब हम अपने आप को समझेंगे, भगवान को समझेंगे और भगवत प्राप्ति, भगवत गंतव्य उसको लक्ष्य करेंगे, भगवत विधि, भगवत बुद्धि, तब हम पास से छूट पाएँगे। वरना पास तो देखो हॉन्ट करेगा, आते रहेगा। और जो उसने अपने आप को भगवान को अटैच कर दिया तो बोल, हमें अरे बोलना चाहिए ना, भगवान हमारा राइटफुल क्लेम है ये। यही बात ना, जो हमारा क्लेम है, जहाँ हमारा अधिकार है, हक है, राइट्स है, वहाँ हम हक नहीं जमाते। जहाँ हमारा हक, हक नहीं है वहाँ अपनी टांग अड़ाते हैं, पूरी की पूरी पसरना चाहते हैं। जो हमारा कर्तव्य, रोल, ड्यूटी है, वो हम करते नहीं है। क्या भगवान की सेवा करना, भगवान का प्रेम करना, भगवत धाम के लिए अपने आप को तैयार करना, जो हमारा हक है उसको हम नहीं चाहते। और भगवान से हम क्या मांगते हैं? संसार। क्या ड्यूटी निभाते हैं हम, कैसे अपने आप को रखते हैं, कैसे मैं संसारी में मटेरियली अपने आप को एकदम एग्जॉस्टेड रखूं, एम्बिशियस रखूं, ग्रो करते रहूं, है ना। जहां हमारा राइट है वहां हम करते नहीं, पूरा रोल रिवर्सल। हम भगवान की सेवा करनी चाहिए वो हम करते नहीं, और हम भगवान से सेवा लेते हैं। बोलो ये प्रश्न है कि नहीं? अभी तक हमने भगवान की कितनी सेवा करी है? वैसे क्वांटिफाई नहीं कर सकते सेवा को, लेकिन अगर समय के अनुसार, क्वांटिटी के अनुसार इत्यादि, क्या हमने कितनी सेवा करी और कितनी निरपेक्ष, निष्पा, अ, निष्पाप, अ, उस भाव से करी है, without any expectation, out of love purely. और कितनी सेवा ली है हमने भगवान से। बाप रे, पागल हो जाएँगे। इतना ही विवेक जागृत हो जाए ना हमारा कि भगवान देखो मैं तो अनादिकाल से आपसे काम निकलवा रहा हूँ, अब लेकिन समझ रहा हूँ थोड़ा सा, और अब भगवान बहुत ग्लानि, बहुत शर्म, तो अब अनुकंपा करिए कि अब आपसे काम नहीं निकलवाऊं, आपके काम आऊं, है ना। ये अर्जुन को अनुभव हो गया था कि देखो कृष्ण मैं तो तुमसे काम ही निकलवा रहा हूँ, अब इस तुमने ये पार्ट बता के अब मैं तुम्हारे काम आना चाहता हूँ। तो जब ये हमारा भाव बन जाए ना कि भगवान मैं अब आपके काम आना चाहता हूँ, तो ये फ्यूचर की बात है ना, आना चाहता हूँ, प्रेजेंट में हमने ऐसा पक्का किया, और अब इसी विजन को रखेंगे, इसी लक्ष्य को रखेंगे, भगवान कल भी मैं आपके काम आना चाहता हूँ, परसों भी, है ना। तो जर्नी फॉरवर्ड ही होती है, जर्नी बैकवर्ड नहीं होती।
है कि नहीं? So this is a Krishna Bhavanamrit is a forward journey. Surrender is always from now and ever on, forever. Now and forever. तो भगवान मैं अब काम आना चाहता हूँ आपके, आपसे काम नहीं निकलवाना चाहता, तो पास्ट नहीं हॉन्ट करेगा। फिर हम पास्ट के लूप में नहीं जाएँगे, नहीं तो हम पास्ट के लूप में रहते हैं भाई। उसने ये बोल दिया, उसने ये नहीं बोला, उसने ये कर दिया, उसने ये नहीं किया। देखो मैं तो सेफ थी, मैं तो सही थी ना, बता दो भैया मैंने कहीं कुछ गलत बोला क्या? भैया मैंने तो गलती नहीं करी ना, भैया उस समय थोड़ा बोल दिया बचपना था इत्यादि, भैया फिर मैं सुधर गई ना भैया, मैं तो ठीक। ये इतना सेल्फ ऑब्सेशन ना, अपने आप को करेक्ट करने के लिए, राइट करने के लिए इत्यादि, इन सबसे हम छूटेंगे जब हम समझेंगे हम कौन है, हमारे वास्तविक परिचय क्या है और भगवान क्या देना चाहते हैं। और ये और हमें बहुत कारगर होगा, easily, nicely, deeply pinch penetrate करेगा जब हम महाप्रभु की लीला को, महाप्रभु के कृपा को, महाप्रभु के आगमन को समझ पाएँगे। क्या देने आए हैं महाप्रभु में। Mahaprabhu is none other than Krishna, Krishna himself, Chaitanya Mahaprabhu के रूप में क्या हमें देने आए हैं, किस भाव को, किस राज्य में, किस सेवा को, किस सुख को देने आए हैं महाप्रभु हमें। ये कहीं ना कहीं आपके प्रश्न का थोड़ा समाधान करता है क्या?
हाँ बिल्कुल, थैंक यू।
तो इसीलिए भक्ति सेंटिमेंटल नहीं है, भक्ति अपने मूड को प्रिपेयर करने के लिए, नाम जप सेंटिमेंटल नहीं है, नाम जप तो एकदम फोकस के साथ उसको प्रिपेयर करने के लिए अपने आप को, Bhagavad Gita भागवतम का अनुशीलन सब कुछ अपने आप को बिल्डअप करने के लिए, प्रिपेयर करने के लिए। तब देखो फिर पास्ट की होते हुए भी ना हमें इतना हम उससे ओवरवेल्म नहीं होंगे, प्रभावित नहीं होंगे, अफेक्टेड नहीं होंगे। अगर भगवान का श्याम सुंदर रूप है ना, वो हमारे आँखों के आगे हमेशा अगर रहे तो फिर कैसे पास्ट हमें हॉन्ट करेगा, नहीं कर पाएगा। तो ये प्रस्ताव, ये विकल्प, ये ऑप्शन भगवान हमें दे रहे हैं, अन्यथा दूसरा कोई उपाय नहीं है। krishna की शरणागति के अलावा दूसरा कोई उपाय नहीं है। बाकी हाँ, suitable practice, determination, devotee association, practical tips यही है। खाना पीना अपना ठीक करें, भगवान को भोग लगाएँ, प्रसाद पाएँ।
सबसे प्रैक्टिकल टिप तो यही है, अपनी एसोसिएशन को संभालने, असत से अपने आप को बाहर निकालें, है ना। उससे साधु संग, उससे सब आ जाएगा। फिर हमारा खाना पीना, सोना उठना, डिसिप्लिन, नाम जप, रीडिंग, हियरिंग, चैंटिंग, हमारी एसोसिएशन अगर बदल गई तो हमारा टाइम प्लेस सर्कमस्टेंस बदल जाएगा। कहाँ जा रहे हैं, किस समय जा रहे हैं, किन से मिल रहे हैं, किन से नहीं मिल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, सारा एक्टिविटी एंगेजमेंट सब बदल जाएगी फिर। और फिर पास्ट हमारा सवर जाएगा ना, पास्ट छूट जाएगा फिर, we won't be that person, है ना। तो ये सटली हमें ग्रो करना है, सूक्ष्म रूप से। शरीर तो देखो ऐसा ही है, ग्रो कर रहा है, जैसा भी होगा होगा। चेतना से इसे ग्रो करना है पूरा का पूरा, और ये होगा ही होगा। हम चेतन जीव है ना, होगा ही। अगर हम एक आध्यात्मिक प्रोसेस को अपनाएं, कृष्णभावनामृत प्रैक्टिस को। इसीलिए महामंत्र का जप, Hare Krishna Hare Krishna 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। गुरु साधु शास्त्र का संग, बोनाफाइड प्रोसेस है पूरा, प्रमाणिक प्रोसेस है पूरा। क्या फास्ट ट्रैक में लेके आता है हमें। ठीक है, और कोई प्रश्न जिज्ञासा या कुछ कहना चाहो? ठीक था क्या हर्षा? वैसे थोड़ा
हाँ बिल्कुल, वो क्लैरिटी से तभी समझ में आ पाएगा, नहीं तो कहीं ना कहीं वी आर इन बिटवीन।
इसलिए भगवान ने बोला ना इसी अध्याय के दूसरे में, ये प्रैक्टिकल एंगेजमेंट है, प्रैक्टिकल। और इतना रस है, इतना सुख है। देखो Bhagavad Gita का हम अध्ययन करते हैं, अ, सभी को हम कितना इंस्पायर्ड फील करते हैं ना नाम जप करने में। प्रैक्टिकल एंगेजमेंट है और रस भरा है पूरा का पूरा। तो फिर सारी चीजें ये कृष्णभावनामृत के अभ्यास से सूक्ष्म सूक्ष्म चीजें का भगवान निवारण निरूपण कर देते हैं एकदम सटल सटल ना, निटी ग्रिटी इत्यादि वो। और ग्रॉस मैटर मतलब ग्रॉस, वो फिर फीका लगने लगता है। ठीक है, आपके धैर्यपूर्वक श्रवण के लिए, संग के लिए, समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। उत्साहवर्धन के लिए। We meet up tomorrow. Hare Krishna.
Hare Krishna.